ग्रहे एवं स्वास्ते मंत्री अनिल विज ने कहा कि विरोध परदर्शन करना हर विक्ति का अधिकार है मगर इसकी आण में तोड़ फोड और आगजनी करने वाले लोगों को किसी भी सूरत में बक्षा नहीं जाएगा ग्रहे मंत्री ने परदरकारों से बातचीत में कहा कि तोड़ फोड आगजनी करने वाले लोग सेना में जाने वाले नहीं हो सकते सेना में तो अनुशासित लोग ही जाते हैं और उन्हें कहा कि हमारे देश में कुछ शरारती दत्व हैं जो हर समय मौके की तलाश में रहते हैं कि देश की शान्ती को किस तरह भंग किया जाए और इसे किसी भी हालत में बरदाश्ट नहीं किया जाएगा तोड़ फोड करने वाले को किसी भी सूरत में बख्षा नहीं है पुरे हिदायते दिदी गही है और सारों की सूचिया बनाई जा रही है कि जो भी तोड़ फोड करेगा उसको हम किसी हालत में बख्ष नहीं सकते हैं आप दर्मा की लिए जुरूस निकाले प्रतर्शन करें आपका दिकात प्रजात अंत्र है लेकिन तोड़ फर्ड़ करना, मार पिट करना, आग जनी करना को हम किसी हालत में परदास नहीं करें ये है व मैं स्वास्ते मंत्री ने कहा कि कोरोना के मामलों पर हमने निगाहा बनाई हुई है अभी मामलों में थोड़ी वृद्धी हुई है मगर फिर भी हर्याणा में कोरोना के मामले नियंत्रण में है